हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो चैनल का नाम है queenofspicensweets। तो कभी स्वीट्स की रेसिपी, कभी स्पाइस की रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर करती रहूँगी। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ स्वीट्स की रेसिपी। मैंने आज besan ki brfi बनाई है और ये मैंने किस तरीके से बनाई है आप सभी के साथ शेयर करूँगी आज मैं अपना तरीका। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लिया है मैंने एक बाउल बेसन और जितना मैंने बेसन लिया है उतना ही ले लिया है मैंने चीनी। एक बाउल चीनी ले ली है, आधी कटोरी ले लिया है देसी घी और मेरे पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल थे मैंने वो ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। दो चम्मच ले लिया नारियल का बुरादा, दो से तीन चम्मच ले लिए हैं मैंने सफ़ेद तिल, दो चम्मच ले लिए मैंने खरबूजे और तरबूज की गिरी और ये चार से पाँच ले लिए मैंने इलायची। दस से बारह बादाम ले लिए हैं और उन्हें मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है और दो चम्मच ले लिए मैंने चिरौंजी। तो अब ये देखिए मैंने सारा सामान ले लिया है, ये मेरा सारा सामान है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ले लिया मैंने लोहे की कढ़ाई और उसमें चढ़ा लूँगी थोड़ा सा देसी घी, लगभग एक चम्मच, अपने ड्राई फ्रूट्स को भूनने के लिए। देखिए ड्राई फ्रूट्स जब हम भून कर डालते हैं तो उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो ड्राई फ्रूट्स भून कर ही डालिए। सबसे पहले मैंने सफ़ेद तिल डाल दिए हैं, उसके बाद डाल दूँ खरबूजे की गिरी और तरबूज की गिरी। दो मिनट तक चलाने के बाद इन्हें पहले भून लूँगी, उसके बाद डालूँगी मैं इसमें बाकी के सामान। अभी दो मिनट हो गए हैं तो इसके बाद डाल देंगे हम इसमें कटे हुए बादाम, इसके बाद डाल देंगे चिरौंजी और सबसे लास्ट में डाल देंगे अपने नारियल का बुरादा। और जब इनसे अच्छी खुशबू आने लगेगी और हल्का कलर भी इनका गोल्डन हो जाएगा तो उसके बाद हम अपने ड्राई फ्रूट्स को एक कटोरी में निकाल लेंगे। अभी देखिए ये गोल्डन हो गए हैं, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो अब इनको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में चढ़ा देंगे देसी घी और घी को गर्म होने के बाद डाल देंगे इसमें हम अपना बेसन। अब मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए इसे भून लेंगे। देखिए मेरी कढ़ाई हैवी थल्ली की है तो मैं मीडियम फ्लेम पर भूनूँगी। अगर आपकी कढ़ाई हल्की थल्ली की है तो बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर इसे भूनना है, नहीं तो कढ़ाई में चिपक जाएगा। अभी हैवी थल्ली की कढ़ाई का यही फ़ायदा होता है कि मीडियम फ्लेम पर हम हमारा जो बेसन है जल्दी भुन जाएगा और चिपकेगा भी नहीं। देखिए अभी थोड़ा बेसन सूखा लग रहा है, लेकिन जब ये भुन जाएगा तो ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा। अब चाशनी बनाने के लिए मैंने एक बर्तन ले लिया, उसमें डाल दूंगी एक कप पानी। एक कप पानी में डाल दूंगी अपनी एक बाउल चीनी। देखिए चाशनी हमें कोई तार बन देखने की या किसी भी तरीके की गाढ़ी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ चाशनी हमें ऐसी तैयार करनी है कि जब हमारी चीनी मेल्ट हो जाएगी तब तक हमें चाशनी को पकाना है बस।
अब हम एक बर्तन में बर्फ़ी जमाने के लिए थोड़ा सा घी लगा लेंगे। ये मैंने थाली ली है और उसमें मैंने अच्छे से घी लगा दिया है। तो ये बर्तन मेरा तैयार है। अब हम अपना बेसन देख लेते हैं। देखिए बेसन को जब चाशनी भी चढ़ाएंगे आप तो बीच में एक दो बार चलाते रहना है, नहीं तो बेसन हमारा चिपक जाएगा। जब बेसन भुन जाएगा तो इससे बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी और ये हल्का हल्का घी भी छोड़ने लगेगा, हल्का सा पतला हो जाएगा। देखिए चाशनी देख लेते हैं, चाशनी हमारी तैयार है तो गैस को बंद कर देंगे। अब ये देखिए, अब बेसन देख लेते हैं, हमारा बेसन भी कलर चेंज हो गया है, गोल्डन होने लगा है। तो जब ये गोल्डन हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे हम अपने ड्राई फ्रूट्स। अब ये देखिए, ये गोल्डन हो गया है हमारा बेसन, इसने घी भी छोड़ दिया है। तो अब इसमें डाल देते हैं ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे हम अपनी चाशनी। देखिए चाशनी का माप बिल्कुल जो मैंने बताया वही रखिएगा, ये बिल्कुल परफेक्ट माप होता है, इससे आपकी बर्फियाँ बिगड़ेंगी नहीं, बहुत ही अच्छे पीस जमेंगे। अब इसे चाशनी डालने के बाद इसे फटाफट से चला देना है और आप देखेंगे कि ये जैसे जैसे मिक्स होगा, बेसन फूलेगा तो ये थोड़ा टाइट होता चला जाएगा, हमारा डो बन जाएगा एक तरीके से। और जब ये आपको लगने लगेगा कि डो बन गया है तब इसे थाली में निकालिएगा जमाने के लिए। ये देखिए थोड़ा टाइट होने लगा है। देखिए besan ki brfi जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो यकीन मानिए बहुत ही अच्छी बनेंगी। आप मावे की बर्फ़ी का टेस्ट भी इनके सामने भूल जाएंगे और बार-बार इसी तरीके से अपनी besan ki brfi बनाएंगे। ये देखिए अब ये ड्राई हो गया है तो अब हम अपनी गैस बंद कर देंगे और इसे एक थाली में निकाल लेंगे बर्फ़ी जमाने के लिए। ये देखिए अब इस पर डाल देंगे थोड़ा सा नारियल का बुरादा, मैंने थोड़ा सा बचा लिया था ऊपर से डालने के लिए। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तो उसके बाद अपनी मनचाही शेप में हम बर्फ़ी की पीस कट कर लेंगे। अभी देखिए ये ठंडा हो गया है, जम गया है, तो मैं इसके पीस काट लूँगी। देखिए कितनी अच्छी जमी है हमारी बर्फियाँ।
besan ki brfi तो आपने बहुत बार खाई होंगी, लेकिन जब इस तरीके से बनाएंगे तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि ये besan ki brfi है किस चीज़ की। खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं और यकीन मानिए आप बार बार इसी तरीके से बेसन की बर्फियाँ बनाएंगे। आप इसे किसी भी फेस्टिवल पर आराम से बना सकते हैं। तो चलिए बन गई है हमारी बर्फियाँ। आप भी ट्राई कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल।